हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing well. First of all I welcome you all to my YouTube channel exclusive review. आज की वीडियो है johnnydepp और amberheard के बारे में। वैसे तो johnnydepp को कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं बता दूं ये एक हॉलीवुड एक्टर हैं जिन्होंने पायरेट्स ऑफ कैरेबियन मूवी में जैक स्पैरो का रोल प्ले किया। उस मूवी के बाद से ही johnnydepp ने अपने फैंस के दिलों में जगह बना ली थी। रिसेंटली काफ़ी चर्चा में रहे johnnydepp, क्योंकि लास्ट छः हफ्तों से इनका वर्जीनिया की कोर्ट में मानहानि का केस चल रहा था। एक्चुअल में amberheard, जो कि johnnydepp की एक्स वाइफ हैं, इनकी शादी साल 2015 में हुई और साल 2016 में amberheard ने johnnydepp पर डोमेस्टिक वायलेंस का केस फाइल किया और केस के एक साल बाद यानी 2017 में दोनों का डाइवोर्स हो गया। लेकिन मेन प्रॉब्लम स्टार्ट हुई 2018 में, यानी डाइवोर्स के एक साल बाद, जब amberheard ने johnnydepp का नाम लिए बिना वॉशिंगटन पोस्ट में एक आर्टिकल पब्लिश किया जिसमें एम्बर ने johnnydepp पर डोमेस्टिक वायलेंस का आरोप लगाया। इस आर्टिकल के बाद johnnydepp को मेंटली और फाइनेंशियली काफ़ी लॉस का सामना करना पड़ा। उन्होंने बताया कि ये करीब 22 मिलियन डॉलर हैं, यानी करीब इंडियन रुपीस 160 करोड़ रुपए। इस लॉस की वजह से उन्होंने अपनी एक्स वाइफ amberheard पर मानहानि का केस फाइल किया। बट amberheard ने बताया कि ये कॉन्ट्रैक्ट्स johnnydepp की ड्रग लेने की वजह से कैंसिल हुए, ना कि मेरे आर्टिकल की वजह से। और कोर्ट कार्रवाई के दौरान भी एम्बर ने johnnydepp पर कई आरोप लगाए, जैसे फिजिकल अब्यूज़ करना और सेक्सुअल अब्यूज़ करना। ये, ये हाई प्रोफाइल केस पिछले कुछ हफ्तों से दुनिया भर में काफ़ी सुर्खियों में बना रहा और केस के दौरान johnnydepp ने भी एम्बर पर घरेलू हिंसा का आरोप लगाया, बट दोनों ने ही अपने ऊपर लगाए आरोपों को सिरे से खारिज किया। johnnydepp और amberheard की ये हाई प्रोफाइल कानूनी लड़ाई में Pirates of Caribbean star actor Johnny Depp की जीत हुई। सुनवाई के दौरान कई खुलासे हुए और सात मेंबर वाली जूरी ने amberheard को मानहानि के केस में दोषी पाया और कहा कि जॉनी को बदनाम करने के लिए ये सारा प्रोपेगेंडा किया गया और फैसले में amberheard को एक्टर johnnydepp को 15 मिलियन डॉलर यानी करीब 116 करोड़ रुपए देने होंगे। इस फैसले के बाद johnnydepp के फैंस की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। कुछ मामलों में कोर्ट ने johnnydepp को भी दोषी पाया और एम्बर की फेवर में फैसला सुनाया और हर्जाने के तौर पर amberheard को जॉनी की तरफ से 2 मिलियन डॉलर यानी करीब 16 करोड़ रुपए मिलेंगे।
फैसला आने के बाद Johnny Depp ने कहा, जूरी ने मुझे मेरी ज़िंदगी लौटा दी। सच्चाई कभी नहीं हारती, चाहे फैसला जो भी होता, लेकिन इस केस का मकसद सच्चाई को बाहर लाना था। वहीं दूसरी तरफ फैसले पर अपनी राय बताते हुए एम्बर ने कहा, ये फैसला महिलाओं के लिए एक बड़ा झटका होने वाला है। उन्होंने ये भी कहा, मुझे आज निराशा महसूस हो रही है कि मैं बहुत दुखी हूँ, क्योंकि इतने सबूतों के बावजूद भी मेरे पति की पॉपुलैरिटी और उनकी पहुंच के सामने ये सब सबूत फीके रहे। और कहा कि घरेलू हिंसा को लेकर अब महिलाओं के केस में गंभीरता कम होगी। लेकिन कोर्ट ने किस आधार पर यह फैसला सुनाया, आपको वो भी जान लेना चाहिए। वर्जीनिया कोर्ट की सात मेंबर वाली जूरी ने अपना फैसला सुनाते वक्त कहा, एम्बर ने 2018 में जो आर्टिकल लिखा वो एक दुर्भावनापूर्ण इरादे से लिखा गया था और एम्बर ने Johnny Depp पर जो सेक्सुअल अब्यूज़ के ब्लेम लगाए उस वजह से भी Johnny Depp को मानसिक और फाइनेंशियल काफ़ी लॉस हुआ। इतना ही नहीं, जूरी ने ये भी बताया कि डेप के वकील एडम बोल्डमैन ने एम्बर के खिलाफ जो बयान दिए उससे उनकी प्रतिष्ठा को भी काफ़ी ठेस पहुंची, इसलिए हर्ड को भी 2 million यानी 15 करोड़ रुपए का मुआवजा मिलेगा।
Hi, everyone. Today's verdict confirms what we have said from the beginning, that the claims against Johnny Depp are defamatory and unsupported by any evidence. We are grateful, so grateful to the jury for their careful deliberation, to the judge and the court staff who have devoted an enormous amount of time and resources towards this case.
वैसे तो वॉशिंगटन के काफ़ी न्यूज़पेपर्स ने ये कहा कि इस केस में दोनों की हार हुई है और कुछ न्यूज़पेपर्स ने कहा कि इस केस में दोनों की जीत हुई है। एनीवेज, कंक्लूजन ये निकला, जैसा कि जॉनी ने अपनी Instagram पोस्ट में भी कहा कि सच्चाई कभी नहीं हारती, वैसे ही इस फैसले ने मेरी आंखें खोल दी। कोर्ट ने डिस्क्रिमिनेट ना करते हुए सच का साथ दिया और अपना फैसला सुनाया। That's all in this video friends. Do let me know in the comment box कि आपको कोर्ट का ये फैसला कैसा लगा और इफ़ आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छी लगी तो please hit the like button and subscribe to my channel. Thank you so much. Thanks for watching till end.